सो Guys Apple ने iPhone 15 series इंडिया में लॉन्च कर दिया है। एंड भाई Unboxing होपफुली आपने देख ली होगी। भाई चारों फोन्स की हमने Unboxing करी थी। एंड आज बात करने वाले हैं iPhone 15 की पर्टिकुलरली मैं पिछले कुछ टाइम से इसको टेस्ट कर रहा हूँ। ऑलमोस्ट सारी चीजें इसके बारे में समझ लिया मैंने, पूरा अच्छे से, काफी अच्छे से टेस्ट करा भाई। कैसा फोन है कैसा नहीं है सारी चीजें आपको बताने वाला हूँ। एंड मेरे हिसाब से भाई ये one of the biggest upgrade है इस सीरीज के अंदर। सारी चीजें बताते हैं guys. So he guys my Zaheer and this is the unboxing and my initial review of this iPhone 15। So let's begin. Guys सबसे पहले अगर जैसे जिसने Unboxing नहीं देखी होगी तो भाई Unboxing आप लोग देख लो छोटा सा पार्ट। वैसे इसके अंदर जो ये USB type C to type C cable आती है उस टाइम पे मैं एकदम क्लोजअप में दिखा नहीं पाया था, लेकिन अभी देखो एकदम क्लोजअप में आप लोग देखो कुछ इस तरह का ब्रेडेड लुक आता है भाई इसके अंदर। सी देखो ऐसा कुछ है ब्रेडेड। एंड बाकी वो जो सारी चीजें तो आपको मिल ही जाती हैं। बाकी फोन की तरफ बढ़ू तो भाई ये Blue Color में मैंने लिया है भाई साहब, क्या बेहतरीन कलर है ये। और मतलब पीछे जो बैक पैनल है ये पूरा फ्रॉस्टेड मैट हो गया है। वैसे मेरे पास ये 14 पड़ा हुआ देखो, इसमें ये पर्पल कलर है, इसमें पूरा एकदम ग्लॉसी है, इसमें एकदम मैट है भाई, बहुत फर्क पड़ जाता है। और ये जो कलर है एप्पल ने ग्लास को ही कलर कर दिया है। मतलब पहले कैसा होता था, जैसे ये वाला 14 है, इससे ग्लास के नीचे एक कलर की कोटिंग है, एक बेसिकली कलर, एक प्लास्टिक की लेयर है, उसमें कलर लगा हुआ है इसके अंदर। लेकिन इसके ऊपर भाई इन लोग ने कुछ अलग ही किया है, पूरे ग्लास को ही रंगीन कर दिया है। तो भाई उसकी वजह से बहुत ही मतलब ये Blue Color है लेकिन बहुत ज्यादा ब्लूइश नहीं दिखता, हल्का सा व्हाइटिश टिंज आता है इसके अंदर। कवर ववर लगा लो तो भाई एकदम व्हाइट, ऐसा लगता है व्हाइट कलर की ये फोन है। देखो बहुत तगड़ा फील देता है and looks very premium too. और जो साइड के रेलिंग्स है, जैसे अगर आप लोग लास्ट ईयर वाले फोन से कंपेयर करते हो तो यहाँ पर देखो काफी ज्यादा शार्प था रेलिंग, पूरा एकदम हाथ में चुभता था। यहाँ पर भाई हल्का सा कॉर्नर जो है राउंड किया हुआ है, तो ये हाथ में चुभता नहीं है, बहुत अच्छा हाथ में बैठता है। एंड पता नहीं क्यों इवन दो एकदम मतलब मोटाई सिमिलर ही है 7.8 मिलीमीटर की, लेकिन फिर भी 14 जो है ज्यादा पतला, ज्यादा स्लिम फील होता है और ज्यादा हल्का भी फील होता है। पता नहीं क्यों, मेरे ख्याल से कंफर्टेबल होने की वजह से, क्योंकि जब चुभता नहीं है तो हल्का और पतला फील होता है। हालांकि सिर्फ एक ग्राम का डिफरेंस है। ये जो 15 है ये 171 ग्राम का, ये 172 ग्राम का 14। लेकिन भाई इन हैंड फील की वजह से भाई इन हैंड फील ज्यादा बेटर है, ज्यादा कंफर्टेबल है, बहुत अच्छी है, क्योंकि छोटा भी है फोन, जैसे 6.1 इंच का है तो भाई काफी बड़ा नहीं है, तो उसके हिसाब से बहुत कंफर्टेबल फील है, बहुत अच्छा है भाई। ये चीज जब तक आप हाथ में लोगे नहीं आपको समझ में नहीं आएगा। अगर आप पिछले फोन से कंपेयर करते हो तो मजबूत है, कहीं से कमजोर फील नहीं होता भाई। हालांकि हल्का फील होता है लेकिन कमजोर नहीं फील होता है, तो मेरे को काफी सही लगा है। और ये कैमरे की रिंग वगैरह भी काफी उठ के आती है। बाकी यहाँ पर आपको अलर्ट स्लाइडर या म्यूट स्विच ही देखने को मिल जाता है, एक्शन बटन देखने को नहीं मिलता, जो कि मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं लगी देखने को। I P sixty eight की वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग है, एल्यूमिनियम की बॉडी है, मजबूत है, कोई दिक्कत है नहीं भाई। वेट बैलेंस वगैरह भी भाई एकदम तगड़ा करके रखता है एप्पल वाला। Basically build quality and design में आपको ज्यादा शिकायत नहीं आएगी। डिजाइन की जहां बात कर रहा हूँ लुक्स की, तो वहां पर देखो बैकग्राउंड में ये बैक जो है वो पूरा एकदम तगड़ा मैट फिनिश है, इसकी वजह से बहुत बेहतरीन लुक निकालता है ये चीज। दूसरी चीज हल्का सा कर्व्ड है तो वो तो लुक में इतना ऐड नहीं करता है, लेकिन जैसे आप फ्रंट में घूमते हो भाई तो ये जो Dynamic Island है इसकी वजह से भाई ये 15 Pro, 14 Pro और ये मतलब प्रो सीरीज का फोन दिखता है। आगे से आपको लगेगा ही नहीं, पता ही नहीं चलेगा कि भाई कौन सा फोन है ये, 15 है, 15 Pro है, 14 Pro है, कोई भी नहीं लगेगा। तो आप सस्ता फोन लेके महंगे फोन का मजा ले सकते हो आगे से, स्पेशली अगर आप आपको दिखावा करना है तो लुक्स में भाई बहुत तगड़ा लगता है। बाकी ये डिस्प्ले भाई एक सिक्स पॉइंट वन इंच का डिस्प्ले है, काफी ज्यादा ब्राइट है। जो लास्ट ईयर का प्रो है ये वाला 14 प्रो, सेम डिस्प्ले यहाँ पर है, लेकिन बहुत ज्यादा रेजोल्यूशन है, मतलब इसके अंदर 460 पीपीआई है, तो बहुत शार्प डिस्प्ले है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके अंदर आपको 1000 निट्स का ब्राइटनेस है, नॉर्मल टिपिकल ब्राइटनेस, एचडीआर का 1600 निट्स का ब्राइटनेस है, और आउटडोर में भाई 2000 निट्स की ब्राइटनेस आती है, सेम एज द 14 प्रो भाई। ब्राइटनेस बहुत तगड़ी, आउटडोर में कोई दिक्कत नहीं आती भाई। एंड काफी देर तक जब मैं कैमरा वगैरह के शूट वगैरह कर रहा था ना, तो भी ऐसा डिस्प्ले का जो ब्राइटनेस है वो डिम नहीं हो रहा था और काफी ब्राइट रह रहा था कंपेयर टू iPhone 14। तो ये चीज मेरे को काफी बढ़िया लगी, ब्राइटनेस अच्छी है। iPhone 14 के अंदर 800 निट्स की ब्राइटनेस है और जो पीक ब्राइटनेस है वो 1200, यहाँ पर पीक ब्राइटनेस 2000 भाई, काफी तगड़ा अपग्रेड है। लेकिन भाई जब 14 प्रो का तुमने डिस्प्ले डाल ही दिया तो, तो 60 हर्ट्ज क्यों दिया यार, बहुत ही बकवास डिसीजन था ये। इस पूरे फोन में सबसे बड़ा प्रॉब्लम सिर्फ और सिर्फ 60 हर्ट्ज है भाई। उसके अलावा भाई मेरे को तो मेरे को मेजर प्रॉब्लम देखने को मिली, सबसे बड़ा प्रॉब्लम बता रहा हूँ भाई। अगर इसमें 120 हर्ट्ज या इवन 90 हर्ट्ज भी होता तो भाई लाजवाब चीजें अनेबल हो सकती थी इससे। लेकिन भाई एप्पल को कौन समझाए, क्या बोला जाए भाई, इतना बेहतरीन फोन है, उसको 60 हर्ट्ज देके पूरी वाट लगा दी भाई एप्पल ने। हालांकि जो 60 हर्ट्ज पहले से चला रहा उनको इतना नहीं समझ में आएगा, लेकिन भाई वो भी अब 120 हर्ट्ज डिजर्व करते हैं। अभी क्या बताऊं यार। बाकी एचडीआर की बात करो तो ये जो डिस्प्ले है इसके अंदर आप लोग डॉल्बी विजन वगैरह भी देख सकते हो भाई, और जो क्वालिटी है डिस्प्ले की एकदम चुम्मा है। बेजल्स भी काफी कम है by the way. See guys, बहुत बेहतरीन क्वालिटी दिख रही है। तो डिस्प्ले तो भाई मेरे को बहुत अच्छा लगा भाई इसका। बाकी साउंड क्वालिटी काफी बढ़िया है, यहाँ पर स्टीरियो स्पीकर्स का आपको सपोर्ट देखने को मिलता है, डॉल्बी वगैरह सब सपोर्ट करता है, कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी भाई। ये ये 14 है गाइस, सुनो पहले, अब ये 15 सुनो। सो, मेरे को ऐसा मेजर डिफरेंस देखने को मिला, दोनों भी काफी ज्यादा लाउड है, बट अगर बहुत ध्यान से सुनते हो ना तो आपको हल्का सा 14 ही ज्यादा बेसी लगता है, बट मेरे को ऐसा कुछ बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं लगा, लाइक एक दो परसेंट का फर्क होगा बहुत ज्यादा से ज्यादा। तो स्पीकर्स भी अच्छे भाई, स्टीरियो स्पीकर से काफी बढ़िया क्वालिटी की आवाज निकालते हैं, तो टेंशन नहीं आपको। नेटवर्क वगैरह की बात करूँ तो फाइव जी है, four G, V O L T, V O WiFi, सारी चीजें हैं यहाँ पर। मेरे को कोई ऐसा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला। मैंने नेटवर्क वगैरह का काफी अच्छे से टेस्ट करा भाई। जो वाईफाई है तीन सौ एमबीपीएस का वाईफाई है, काफी बढ़िया चलता है भाई, काफी स्ट्रॉन्ग नेटवर्क आता है। फाइव जी उसका नेटवर्क भी काफी स्ट्रॉन्ग आता है, पाँच सौ पाँच सौ एमबीपीएस की स्पीड निकाल देता है भाई फाइव जी वाला, तो अच्छा लगा। कॉल क्वालिटी बहुत अच्छी लगी मेरे को इसकी, मतलब इस बार इन लोगों ने जो डायलर दिया है इसके अंदर भाई आप लोग अनलिमिटेड कॉल लॉग सेव कर सकते हो। बताओ इतने साल से <laughs> एंड्रॉइड वाले दे रहे हैं, इन लोग पहले सिर्फ सौ कॉल लॉग सेव कर सकते थे, मतलब अगर पाँच छह दिन पहले किसी का कॉल आया तो आपको कॉल लॉग में दिखेगा ही नहीं। अब यहाँ पर आपको अनलिमिटेड कॉल लॉग्स मिल गए। बाकी कॉल वगैरह करके देखा, मेरे को काफी अच्छा लगा। इनका जो वॉइस आइसोलेशन वाला फीचर है बहुत अच्छे से काम करता है, छोटा टेस्ट भी देख लो।
सामने वाले के फोन में आवाज रिकॉर्ड हो रही है।
अब एकदम ट्रैफ़िक वाला एनवायरनमेंट है, ठीक है? मैंने ट्रैफ़िक पे साउंड लगा दिया बैकग्राउंड में। यहाँ पर इसका जो ये वाला फीचर है वॉइस आइसोलेशन यहाँ पर जाके इसको आपका वॉइस आइसोलेशन ऑन करना एक बार ये ऑन हो जाता है, अब कितनी आवाज़ है? तो Guys अभी तो आप लोग आवाज़ सुन रहे हो, ये डायरेक्ट मतलब ये फ़ोन के थ्रू आ रही है, लेकिन यहाँ पर बैकग्राउंड में म्यूज़िक चल रहा है।
तो वो तो iPhone 14 में भी आ गया था मेरे 14 प्रो के अंदर। मैंने बहुत टाइम से उसको यूज़ किया, मेरे को वो बहुत बेहतरीन लगता भाई। एयरपोर्ट्स वगैरह लगा लो वॉइस आइसोलेशन ऑन कर लो, किसी को लगेगा ही नहीं कि आप मार्केट वगैरह में बात करो। बहुत अच्छा क्वालिटी है भाई उसका। वाइड वाइन एलेवन वगैरह तो भाई दिस इज़ एन iPhone भाई, अस्सी हज़ार रुपये का फ़ोन है तो उसमें आपको टेंशन नहीं है। एच डी आर डॉल्बी विजन सारी चीज़ें चल जाती है। बाकी बैटरी की बात करूँ तो उसके अंदर तैंतीस सौ पचास एम एच की बैटरी आती है। थोड़ा सा इंप्रूव किया है भाई हाँ तैंतीस सौ एम एच की बैटरी है। लोग सुनेंगे तो लोगों को थोड़ा सा ट्रिप हो जाते लोग बोलते तैंतीस सौ एम एच की बैटरी? लेकिन भाई इसकी बैटरी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी से भी ज़्यादा चलती है। बहुत तगड़ी बैटरी है, फिर टेंशन मतलब इसके अंदर बीस वॉट का चार्जर आता है, जो बॉक्स के अंदर नहीं आता, आपको अलग से लेना पड़ेगा भाई। लेकिन उस अच्छी खासी स्पीड में मतलब पचास परसेंट जो है उसका तीस मिनट के अंदर चार्ज होता है, तो काफ़ी सही है, मेरे को उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। इसके अंदर वायरलेस चार्जिंग और अब तो अब की तो रिवर्स चार्जिंग भी आ गई है, लेकिन वो वायरलेस नहीं है, वो वायर से आप लोग इधर यूएसबी टाइप सी कनेक्ट करके दूसरे फ़ोन को चार्ज कर सकते हो, तो वो चीज़ है। रिवर्स वायरलेस चार्जिंग तो नहीं कर सकते इसके अंदर, लेकिन इसके अंदर मैगसेफ वगैरह आती है, तो वो चीज़ें सही है। एप्पल वाले ने बोला है बीस घंटे की बैटरी लाइफ आराम से आपको एक, एक से डेढ़ दिन की बैटरी लाइफ भी इसके अंदर मिलेगी, तो अच्छा है बैटरी लाइफ, आपको ज़्यादा शिकायत नहीं है कि मेरे टेस्टिंग में मेरे को अच्छा लगा। अब बढ़ते हैं कैमरास की तरफ़, तो भाई यहाँ पर बड़ा अपग्रेड है भाई कंपेयर टू लास्ट ईयर जिसमें बारह मेगापिक्सल का कैमरा था, यहाँ पर अड़तालीस मेगापिक्सल का कैमरा है। मेन कैमरा जो इसका था फोर्टीन प्रो का सेम कैमरा यहाँ पर डाल दिया फोर्टी एट मेगापिक्सल वाला। बारह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और बारह मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा है। Ultra wide and front facing camera में ज्यादा चेंजेस नहीं है, लेकिन मेन कैमरे में काफी बड़े चेंजेस है और काफी तगड़े तगड़े यहाँ पर फीचर्स वगैरह जो है ऐड करे गए हैं कैमरास के। मैं अगर आपको क्विकली दिखा दूँ तो सबसे पहले कुछ फीचर्स दिखाऊं तो जो कैमरा ऐप है गाइस यहाँ पर आपको, जिससे आप लोगों को टू एक्स का डायरेक्ट बटन देखने को मिलता है, जो क्रॉप मोड है, मतलब बेसिकली 48 मेगापिक्सल को क्रॉप करता है, तो वो डिजिटल जूम से ज्यादा बेटर है, क्योंकि आप डिजिटली जूम करोगे क्रॉप करोगे ना फोटो लेने के बाद में, तो उसके ऊपर एप्पल अपना ट्रिकरी ऐड नहीं करेगा। यहाँ पर एप्पल अपना सॉफ्टवेयर ट्रिकरी ऐड करके ज्यादा बेटर फोटोज देता है, ऐसा वो बोलता है। यहाँ पर भी फोर के में आपको मतलब वीडियो रिकॉर्ड करते हो उसमें भी टू एक्स है, सिनेमेटिक वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो उसमें भी टू एक्स का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो ये सारी चीजें बहुत बढ़िया है। दूसरी चीज, फोटो में जब आप किसी इंसान की फोटो लेते हो ना, तो भाई यहाँ पर ऑटोमेटिकली पोर्ट्रेट मोड ट्रिगर हो जाता है। आप फोटो ले लो, जैसे ये फोटो देखो, ये पोर्ट्रेट में नहीं है, उसके बावजूद भी यहाँ पर देखो ऑप्शन आ रहा है पोर्ट्रेट ऑफ ऑन करने का। अगर मैंने पोर्ट्रेट ऑन कर दिया तो ये ऑटोमेटिकली देखो ये फोटो देखो अपने आप पोर्ट्रेट में चली गई। ये मैंने नॉर्मल फोटो लिया था, तो ये बढ़िया फीचर लगा मेरे को, ठीक है। अब चलो मैं आपको क्विकली फोटोज ही दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने काफी सारे फोटोज लिए हैं एंड वैसे इसके साथ में मैंने फोटोज दिए हैं, तो इसके साथ में डिटेल्ड कैमरा comparison आएगा, तो उसके लिए आप लोग सब्सक्राइब कर दो भाई, मजेदार है, बहुत बढ़िया है। बाकी अभी यहाँ पर बात करूँ, देखो जो मेन सेंसर है एच डी आर इंप्रूव हुआ है डेफिनेटली भाई, यहाँ पर ऊपर के साइड में जैसे आप लोग देख रहे हो, तो इंप्रूव तो मेरे को लग रहा है यहाँ पर काफी बढ़िया फोटोज दे रहा है, स्पेशली जो मेन कैमरा भाई बहुत बेहतरीन फोटो देता है। ये ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल का मतलब फोटो है जैसे आप लोग देख रहे हो यहाँ पर, तो ये देखो ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल है, तो बढ़िया क्वालिटी की फोटो लेता है। जैसे ये देखो ये वन एक्स है, बढ़िया क्वालिटी, बढ़िया एकदम डिटेल, एकदम जबरदस्त। ये टू एक्स है, इवन टू एक्स में भी अच्छी खासी डिटेल है, काफी बढ़िया फोटो है। ये नॉर्मल है, ये ये भी टू एक्स है जैसे आप लोग देख रहे हो, काफी बढ़िया डिटेल्स वगैरह है। फिर ये भी देखो नॉट बैड एट ऑल भाई, मस्त लगा, ये भी टू एक्स ही है। बाकी ये ह्यूमन सब्जेक्ट्स की फोटो है भाई, क्रॉप करने के बाद में कुछ ऐसा दिखता है, यहाँ पे लिख के आ रहा क्रॉप, तो डायरेक्टली आप क्रॉप भी कर सकते हो। वाह ये अच्छे अच्छे फोटोज के मतलब फीचर दिए। और जैसे मैंने बताया पोर्ट्रेट ऑन ऑफ करने का आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। आप एडिट में जाके यहाँ से भी पोर्ट्रेट ऑन ऑफ कर सकते हो, सारी चीजें डेप्थ इफेक्ट सारी चीजें कंट्रोल कर सकते हो। फिर ये देखो ये भी है नॉर्मल फोटो है, क्या बेहतरीन है, मतलब जो जो मतलब फोटोज की क्वालिटी है काफ़ी नेचुरल, काफ़ी बढ़िया, स्किन टोन्स वगैरह एंड डायनेमिक रेंज वगैरह भी बढ़िया है। यहाँ से भी आप पोर्ट्रेट जैसे ह्यूमन सब्जेक्ट डिटेक्ट किया अपने आप पोर्ट्रेट का ऑप्शन आ जाता है, ऑटो पोर्ट्रेट वाला। और ये भी देखो ये भी बढ़िया है, ये टू एक्स में है सेम फोटो, अब ये पोर्ट्रेट मोड है, ठीक है, वन एक्स में एंड then ये टू एक्स में पोर्ट्रेट मोड है, पोर्ट्रेट मोड में डाल के लिया था, तो काफी अच्छी फोटो है। हालांकि जो बैकग्राउंड ब्लर है वो भी अच्छा है, लेकिन जैसे यहाँ पे कटआउट में थोड़ा सा मिस किया है, बट ठीक है, ऐसा कोई मेजर इशू नहीं है। देखो ये वन एक्स में है, ये टू एक्स में है, तो काफी अच्छी खासी पोर्ट्रेट फोटो ये ले, ले पाता है, ज्यादा मेरे को शिकायत देखने को नहीं मिली, ठीक है। यहाँ पे इवन अल्ट्रा वाइड भी काफी बढ़िया फोटो ले रहा है, काफी डिटेल्ड, काफी अच्छी क्वालिटी की फोटो लिया भाई अल्ट्रा वाइड ने भी, नॉट बैड. अच्छा नहीं वो अल्ट्रा वाइड नहीं था, ये अल्ट्रा वाइड है, ये मेन सेंसर है, ये अल्ट्रा वाइड। मैं बोला भाई इतना कैसा डिटेल ले रहा भाई कि भाई नंबर वंबर दिख रहा गाड़ी का। हाँ देखो ये अल्ट्रा वाइड है, तो अल्ट्रा वाइड भी अच्छा है, लेकिन डेफिनेटली मेन कैमरे के जितना अच्छा नहीं है, बट फिर भी मेरे हिसाब से मोर देन सफिशिएंट है भाई, अच्छा लगा मेरे को। अल्ट्रा वाइड कैमरे में भी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है। बाकी ये सेल्फीज है गाइस, जैसे आप लोग देख रहे हो, ये भी काफी अच्छी, काफी नेचुरल है, काफी बढ़िया फोटोज है, मतलब आपको कोई शिकायत नहीं आएगी यहाँ पर भी, देख लो, नॉट बैड एट ऑल. ये जब पोर्ट्रेट ले रहा था तो बैकग्राउंड में गायब कर दिया मेरे भाई। अब यहाँ पर देखो नॉर्मल फोटो लिया, इसमें अच्छी फोटो है, पोर्ट्रेट भी अच्छी खासी पोर्ट्रेट आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं लगा मेरे को, ठीक है। इसमें आपको फोटो मोड में अलग अलग ऑप्शन आता है कि लाइक आप यहाँ पे जाके फोटो मोड में चूज कर सकते हो, ट्वेंटी फोर चाहिए या आपको क्या चाहिए, ठीक है। फोटो मोड में बारह या जैसे देखो बारह मेगापिक्सल या चौबीस मेगापिक्सल कौन सा चाहिए वो आप चूज कर सकते हो, तो चौबीस पे ही रखा था मैंने। और रेजोल्यूशन कंट्रोल ऑन कर दो तो आप लोग ये पूरा फोर्टी एट मेगापिक्सल वाला फोटो ले सकते हो। अब ये जो फोर्टी एट मेगापिक्सल वाला फोटो है भाई, ये काफी ज्यादा डिटेल्ड है, काफी शार्प है, जूम करने के बाद भी काफी कम फटता है, तो ये अच्छी चीज है भाई। अब गाइस आप लोग ये कुछ वीडियोस भी देख लो फटाफट। तो गाइस ये वीडियो फोर के सिक्सटी एफ पी एस में बन रही है, लेकिन H dot two six five में कुछ इस तरह की वीडियो बन जाती है भाई फोर के सिक्सटी एफ पी एस में। भाई स्टेबिलिटी बहुत तगड़ी, iPhone की स्टेबिलिटी भाई मानना पड़ेगा, एंड फोकसिंग भी नॉट बैड एट ऑल. वैसे आप लोग जीरो पॉइंट फाइव एक्स में भी रिकॉर्ड कर सकते हो बेसिकली अल्ट्रा वाइड से। इसकी भी स्टेबिलिटी, वीडियो की क्वालिटी बहुत बेहतरीन है भाई, इवन फोर के में। एंड यहाँ पर टू एक्स पे भी आप शिफ्ट कर सकते हो फोर के सिक्सटी एफ पी एस में। अच्छा एक प्रॉब्लम पहले iPhone में मैं फेस करता था, वो प्रॉब्लम इसके अंदर है या नहीं वो देखते हैं। जैसे मैं अभी देखो यहाँ पर रखा हूँ तो बराबर फ़ोन के ऊपर फोकस हो गया, ठीक है, लेकिन जैसा मैं इस पर करता था उस पर फोकस नहीं था। Wow, okay, so this problem is kind of rectified, क्योंकि ये बराबर एजेस पे फोकस करा मेरे हाथ को छोड़ के, क्योंकि पहले कैसा होता था मेरे हाथ पे फोकस करता था, एजेस पे फोकस नहीं करता था फ़ोन के। जो चीज़ मेरे को यहाँ पे सही लग रही है। अब हम फोर के थर्टी पे शिफ्ट करते हैं एक बार। देखो अभी ये जो है ये फोर के थर्टी एफ पी एस है and H dot two six four में है, एंड इसकी क्वालिटी तो भाई एकदम तगड़ी है। फोर के सिक्सटी की भी क्वालिटी अच्छी है, लेकिन मेरे को सबसे स्टेबल ये लगता है भाई, ज़्यादा मगजमारी नहीं रहती हर जगह, एकदम परफेक्ट चलता है। और जीरो पॉइंट फाइव एक्स से भी कुछ इस तरह की वीडियो बन जाती है, इसकी भी वीडियो कार्ड कार्डा के भाई, मतलब आप लोग अच्छा खासा व्लॉग कर सकते हो जीरो पॉइंट फाइव एक्स वाले कैमरे से, कुछ इस तरह की व्लॉगिंग आप लोग कर सकते हो भाई। आ, कैमरा है iPhone का, वो भी फिफ्टीन का, तो आपको कैमरे के मामले में अगर आप कंटेंट क्रिएटर भी हो तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि माइक का इसका आवाज़ है। बाकी यहाँ पर आप लोगों को टू एक्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो ये फोर के थर्टी एफ पी एस में टू एक्स की वीडियो है, कुछ इस तरह की बन जाती है भाई टू एक्स की वीडियो। अब एक चीज़ हम यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर भी कि भाई H dot two six four में फोकसिंग कैसी है? जैसे देखो मैंने ये फ़ोन पे फोकस किया ये तो फोकस ही नहीं हो रहा है। आ, हाँ फोकस हुआ, ठीक है। इधर पे देखो ये प्रॉब्लम, अच्छा तो ये problem H dot two six four में ज़्यादा है, टू सिक्स फाइव में नहीं है इतनी, क्योंकि देखो यहाँ पर ये एजेस पे फोकस नहीं कर रहा, मेरे हाथ पे फोकस करके रखा है। और मैंने जब टू सिक्स फाइव में करा था तो बराबर फोकस करता, अभी ऐसा करूँगा हाथ नज़दीक करूँगा तो फोकस हो जाएगा, लेकिन जैसे मैं फ़ोन में उनकी वीडियो शूट करता हूँ तो नहीं होता देखो focus. Okay got it. Video four K thirty F P S में शूट हो रही है from the front facing camera, कुछ इस तरह की वीडियो बन जाती है। सब कैमरे से भाई आप लोग फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक के शूट कर सकते हैं, मेरे हिसाब से तो सही है भाई। और डायनेमिक रेंज भी देखो पीछे के साइड में नॉट बैड, मतलब स्क्रीन में तो मेरे को सही लग रही है। बाकी गाइज ये है अपना सिनेमैटिक मोड, बैकग्राउंड ब्लर वाला, काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है। लाइक अगर टू एक्स पे हम रखेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा मतलब काफ़ी ज़्यादा नेचुरल दिखता है। हालांकि जो एजेस है अभी भी हल्का सा वहाँ पे थोड़ा सा आपको एकदम अजीब सा देखो, जब ये हिल रहा है तो यहाँ पे देखो साइड में थोड़ा सा सा वो लग रहा है कि हाँ नकली है, लेकिन काफ़ी अच्छा है। सो भाई जैसे आपने देखा ओवरऑल कैमरास से मैं काफ़ी इंप्रेस हुआ हूँ, मेरे को तो काफ़ी अच्छे लगे कैमरास डेफिनेटली 14 के comparison में। वो आप लोग थोड़ा सा वेट करो 14 एंड 15 के डिटेल comparison का, उसमें आपको मालूम पड़ेगा। बट ओवरऑल मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छे कैमरास है, डेफिनेट अपग्रेड है, मेरे को अच्छा लगा भाई। कैमरास के बाद बढ़ू परफॉर्मेंस की तरफ तो यहाँ पर भी अपग्रेड किया हुआ है। यहाँ पर A16 Bionic आया हुआ है जो लास्ट ईयर प्रो के अंदर था। तो A16 Bionic भाई डेफिनेटली बहुत तगड़ा प्रोसेसर है। अब मैंने इसके अंदर बहुत सारे डिटेल टेस्ट करे, देखो देखो इसके अंदर पहले तो जो एन टू स्कोर है वो ही तेरह लाख छत्तीस हजार का, बहुत क्रेजी स्कोर निकल गया है। फिर गीक बेंच देखो भाई, बाप रे पच्चीस सौ का, अ, मतलब सिंगल कोर मल्टी कोर साढ़े छह हजार का, बहुत ही ज्यादा खतरनाक। उसके बाद ना मैंने वाइल्ड लाइफ एक्सट्रीम टेस्ट किया गाइस, ये बहुत ही खतरनाक है थ्री डी मार्क का। इसमें तीन चार अलग अलग आते हैं, एक एक्सट्रीम आता है और उसके बाद ना ये एक्सट्रीम स्ट्रेस टेस्ट आता है। तो मैंने स्ट्रेस टेस्ट किया एक्सट्रीम वाला, इसके बाद मैंने, अ, वाइल्ड लाइफ का स्ट्रेस टेस्ट नॉर्मल किया नॉन एक्सट्रीम, तो दोनों का मैं इधर पे रिजल्ट आपको दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर इससे मालूम क्या पड़ता है, ये पूरा लूप में ना बीस बार बीस मिनट तक के पूरा कंटिन्यूसली चलता है, तो बीस बार पूरा एक ही पर्टिकुलर चीज को रेंडर करता है वो, तो मतलब जैसा रियल लाइफ गेम्स वगैरह होते हैं ना वैसा टाइप का वो मतलब ट्राई करता है वैसा सब कुछ सिमुलेट करने का। तो जो एक्सट्रीम वाला है उसमें जब उसने रेंडर किया ना तो, अ, टॉप स्कोर जो है एकदम हाईएस्ट वो दो हज़ार नौ सौ छियासी था, लेकिन जब एकदम लोवेस्ट स्कोर जो है लोवेस्ट वो one thousand nine hundred, basically sixty seven, sixty six percent का, अ, स्टेबिलिटी है, जो कि डिसेंट है और बेटर किया जा सकता है भाई। यहाँ पर जो एकदम एक्सट्रीम लेवल पे है तो वहां पर देखो जो बैटरी है वो दस परसेंट ड्रॉप हुई, नाइन्टी फाइव से एटी फाइव ही है, एंड जो एफ पी एस हमको मिले हैं नाइन टू ट्वेंटी टू। अब नॉर्मली भाई अगर मैं करूँ तो नॉर्मली ये वाइल्ड लाइफ स्ट्रेस जो है ये काफ़ी इनफ है इसके लिए। यहाँ पर भी आपको सिक्सटी टू परसेंट की आपको, अ, स्टेबिलिटी देखने को मिलती है, एंड जो हाई एंड, Basically best and worst score है वो आपको यहाँ पर दिख रहा है। यहाँ पर देख लो बेस्ट एंड लोवेस्ट स्कोर। ये भी 20 मिनट का टेस्ट था, इसके अंदर भी 10 परसेंट की बैटरी ड्रॉप हुई है एंड 21 एफपीएस से 61 एफपीएस का हमको फ्रेम रेट मिला है। भाई काफी तगड़ा मतलब परफॉर्मेंस भाई लाजवाब है। स्टेबिलिटी थोड़ी और बेटर की जा सकती है मेरे ओपिनियन में। Let's open BGMI and भाई बीजीएमआई देखते हैं एक्चुअली। भाई यहाँ पर हमको एचडीआर एक्सट्रीम की सेटिंग मिलती है, स्मूथ पे भी देखने को मिल जाता है, स्मूथ एक्सट्रीम वगैरह। अब 90 एफपीएस का तो ऑप्शन आके भी कुछ मतलब नहीं है क्योंकि भाई ये 60 एफपीएस का डिस्प्ले है, 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले है, तो एचडीआर एक्सट्रीम पर रख के खेलते हैं। Let's see अगर ब्राइटनेस भी कम होती है तो आपको आइडिया लगेगा।
I need attachments.
वैसा आवाज़ बहुत ज़्यादा तगड़ी है इसकी, मतलब लिटरली फील होता कहाँ से आ रहा है।
Blue team has scored for the first time.
और जैसे मैं ऐसा घुमा रहा हूँ ना तो पूरा स्टीरियो इफेक्ट चेंज हो रहा है भाई, बहुत नेक्स्ट लेवल। वैसे फ़ोन का टेम्परेचर जो है 34 डिग्री सेल्सियस है, हाँ, मतलब हल्का फुल्का वार्म हुआ है। वैसे गेम प्ले वो सुपर्ब, इधर पे हल्का फुल्का वार्म लग रहा है, एसी का एनवायरनमेंट है बाय the way. अगर नॉर्मल टेम्परेचर देखो तो 24 डिग्रीज है। ओवरऑल फोन का परफॉर्मेंस, जो गेमिंग परफॉर्मेंस था वो क्रेजी था भाई। आराम से आपको 60 एफपीएस की गेमिंग अगर आप लोग स्मूथ एक्सट्रीम पर रख के खेलोगे ना तो भी मिल जाएगा, क्योंकि मैंने फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह ना के बराबर नोटिस करा है। तो काफी स्मूथ, काफी जबरदस्त भाई। A16 Bionic है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है भाई, एकदम तगड़ा गेमिंग एक्सपीरियंस आता है। प्लस ये हल्का भी होने की वजह से थोड़ा मस्त चलता है और ब्राइटनेस भी मैंने ड्रॉप देखा नहीं यहाँ पर, अच्छी चीज़ है। और आप लोग डेडिकेटेड इसके गेमिंग टेस्ट देख सकते हो, आपको डेफिनेटली डेडिकेटेड गेमिंग चैनल्स पे इसके टेस्ट मिल जाएंगे। लेकिन एज ऑफ माई टेस्टिंग मेरे को कोई ऐसा कमी देखने को नहीं मिली, एकदम तगड़ा गेमिंग एक्सपीरियंस आपको इसके अंदर मिलेगा। बाकी ओवरऑल परफॉर्मेंस मेरे को अच्छा लगा, कोई भी ऐप ओपन करना है, क्लोज करना है, काफी फास्ट है, स्मूथ है, रिलायबल है। ज्यादा मतलब भाई इट्स एन iPhone, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, काफी फास्ट है, स्मूथ, मस्त फोन है उसमें। लेकिन भाई वो 60 हर्ट्ज आंखों पे चुभता है फॉर श्योर, 100%। लाइक अगर आप लोग कोई 120 हर्ट्ज वाला फोन चलाए हो तो डेफिनेटली आपको चुभेगा। हालांकि इसका एनिमेशन वगैरह काफी स्मूथ है तो उसकी वजह से थोड़ा सा राहत मिलती है हल्की सी, लेकिन भाई बिल्कुल भी जस्टिफाइबल नहीं है भाई। यहाँ पर एटलीस्ट 90 एफपीएस तो होना ही चाहिए था, 90 हर्ट्ज भाई बहुत बुरी चीज है ये। लेकिन अभी क्या कर सकते भाई, Apple being Apple next year देगा, बोले हमने बड़ा कमाल कर दिया, 120 हर्ट्ज देख के धोती फाड़ के रुमाल कर दिया, जो भी है मतलब अभी जो मन में आया बना दिया, मैंने बोल दिया। डेफिनेटली यहाँ पर 60 हर्ट्ज डिजर्व नहीं करता भाई, ये अस्सी हज़ार रुपये का फोन है। वैसे प्राइस की बात करूँ तो 74,000 का ये फोन मेरे को मिला है, seventy four thousand nine hundred rupees card का डिस्काउंट लगा के, और उसके बाद में अगर जीएसटी माइनस करेंगे तो लगभग 62,000 के आसपास पड़ जाता है। वो प्राइस में तो काफी बढ़िया है भाई। अब सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो iOS 17 आता है भाई, काफी सारे अपग्रेड्स वगैरह इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे, तो उसका टेंशन नहीं है भाई, काफी बढ़िया है सॉफ्टवेयर भाई, स्मूथ है, रिलायबल है। बट अभी थोड़ा सा ऑप्टिमाइजेशन की डेफिनेटली यहाँ पर नीड है। अभी इनिशियल फेज में थोड़ा सा मेरे को बगी लगा, हल्का फुल्का जो मतलब टेम्परेचर जो है ना, अगर बाहर कंटिन्यूसली फोटो वोटो ले रहा हूँ तो कंपेयर टू फोर्टीन यहाँ पर हल्का सा टेम्परेचर ज़्यादा गेन हो रहा है। हालाँकि जो ब्राइटनेस है, वहाँ पर कॉम्प्रोमाइज नहीं हो रहा है। ब्राइटनेस को एकदम ऊपर ही रख रहा है बट फ़ोन को गर्म होने दे रहा है, ठीक है? लेकिन ये वाला जो फ़ोन है फोर्टीन इसका ब्राइटनेस डाउन हो जा रहा है, लेकिन फ़ोन कम गर्म हो रहा है। तो वो छोटा मोटा है, वो चीज़ें I am sure कि वो चीज़ें फिक्स हो जाएँगी, उसमें दिक्कत नहीं आई। तो मेरे को ऐसा कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं देखने को मिला। तो भाई आईफोन ट्वेल्व के बाद मेरे को ये एक तगड़ा अपग्रेड देखने को मिला है इस फ़ोन के अंदर। क्यों मालूम? सबसे बड़ी चीज़ मतलब जो मेरी फेवरेट चीज़ है, वो है इसका टाइप सी पोर्ट भाई हालाँकि इसमें 2.0 का कनेक्शन है, लेकिन अगर मैं इसके अंदर कोई भी टाइप सी एक्सेसरी लगाता हूँ तो परफेक्टली काम करते है। देखो।
सो Guys एक बहुत ही तगड़ा एडवांटेज दिखाता हूँ यूएसबी टाइप सी का। देखो टाइप सी पोर्ट है। हालाँकि ये वाला जो पर्टिकुलर फोन है 15 इसके अंदर सिर्फ यूएसबी 2.0 की स्पीड है, लेकिन एप्पल ने ये चीज़ बहुत बढ़िया करी। जैसे ये मेरा मॉनिटर है, इसके अंदर आप लोग इनपुट में जाओगे ना तो एक टाइप सी वाला पोर्ट देखने को मिलता है, मतलब टाइप सी से भी इनपुट लेता है। तो मैकबुक से मैं डायरेक्टली टाइप सी से कनेक्ट करता था ये वाला केबल। तो अभी जैसे मैं इसको यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ ना टाइप सी वाला एंड सी, तो मैं आज तो डायरेक्टली मतलब हालाँकि यूएसबी 2.0 है, लेकिन काफी स्मूथ एक्सपीरियंस मेरे को मिल रहा है यहाँ पर। सी गाइज, मैं यहाँ से डायरेक्टली उसमें स्ट्रीम कर पा रहा हूँ एंड यहाँ से मैं क्वालिटी वगैरह सारी चीज़ें सेट कर सकता हूँ। तो मैं बड़ी स्क्रीन में बीजीएमआई जैसे गेम्स को भी इंजॉय कर सकता हूँ। पहले जो था भाई लाइटनिंग का आपको अडेप्टर खरीदना पड़ता था, बहुत मगजमारी। अभी यहाँ पर देखो ना, मैं डायरेक्टली एक type C to type C cable अपने मॉनिटर में लगाया and I can enjoy the BGMI game. और भाई अगर एक कंट्रोलर कनेक्ट कर लेंगे इसमें, क्या मजा आएगा यार गेम। तगड़ी चीजें एनेबल हुई है भाई टाइप सी के।
तो आपने देखा भाई आराम से मतलब मैं इसको अपने कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकता हूँ, मैक से मतलब कोई भी डिस्प्ले से कनेक्ट कर दो डिस्प्ले आउटपुट हो जाता है। मैं अपना मेमोरी कार्ड वगैरह लगा सकता हूँ, मैं अपने एस एस डीज वगैरह हैं जो वो सब लगा सकता हूँ, सारी मूवीज वगैरह एक्सेस कर सकता हूँ, बहुत सारी चीजें हैं। मेरे को बहुत बढ़िया लगा भाई ये एक्स मतलब ऐड होना। दूसरी चीज चार्जिंग के लिए मगजमारी नहीं है भाई। अब मैं एक ही केबल कैरी कर सकता हूँ अपने एंड्रॉइड फोन को चार्ज करने, एंड iPhone को चार्ज करने, अपने लैपटॉप को चार्ज करने, अपने आईपैड को चार्ज करने, सब चीज को मैं एक ही केबल से चार्ज कर सकता हूँ। मेरे को बहुत अच्छी चीज लगी भाई, ये चीज से मैं सबसे ज्यादा हैप्पी हूँ, ये जो यूएसबी टाइप सी पोर्ट है। हालाँकि इसमें भी अभी कुछ कुछ इंप्लीकेशंस हैं, बट मेरे को सही लगा भाई। यहाँ पर अगर यूएसबी 3.0 पोर्ट होता तो डेफिनेटली बहुत अच्छा होता, लेकिन नॉर्मल लोग के लिए इतना ज्यादा मैटर नहीं करता भाई। मेरे को तो बहुत मस्त लगा है भाई, डेफिनेट अपग्रेड है भाई। और अब ओवरऑल अगर मैं कंक्लूजन की बात करूँ तो मैं जैसे बता रहा हूँ भाई, आफ्टर आईफोन 12 मतलब 11 से जब 12 पे आया था ना, बहुत बड़ा अपग्रेड था वो, लेकिन वैसा तगड़ा अपग्रेड यहाँ पर मेरे को देखने को मिला। डेफिनेटली अगर आप लोग एकदम बोलेंगे तो बहुत ज्यादा अभी ऐसा वो नहीं है, लेकिन बहुत सारी चीजें बहुत मेजर अपग्रेड है, तो मेरे को अच्छा लगा भाई। अगर आप लोग आईफोन 11 12 यूज कर रहे हो तो डेफिनेटली अपग्रेड कर सकते हो, उसके ऊपर आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। एंड अगर आप लोग 14 यूज कर रहे हो या 13 यूज कर रहे हो तो भी अगर आप लोग अपग्रेड करोगे तो आपको अपग्रेड फील होंगे। तो ये चीज मेरे को काफी सही लगी है, ठीक है। तो मस्त है भाई, ओवरऑल मेरे हिसाब से काफी बढ़िया फोन है, काफी अच्छे प्राइस पे लॉन्च करा है। हालाँकि इंडिया में बना है ये फोन, इसका प्राइस इन लोगों ने नहीं बढ़ाया लास्ट ईयर के comparison में, लेकिन भाई अगर देखा जाए तो यूएस में ये वाला फोन आपको sixty six, sixty seven thousand में मिल रहा है, तो वो प्राइस में यहाँ पर भी लॉन्च होना चाहिए था। 65,000 इसकी एमआरपी रख सकते थे वो लोग, लेकिन भाई कैसे रखेंगे, अस्सी हजार लास्ट ईयर था, इस बार 66, 65 करेंगे तो भाई इनकी तो फट जाएगी ना, तो थोड़ा सा पॉलिटिक्स है। लेकिन ये लोग डेफिनेटली चाहते तो रख सकते थे 65,000 इसकी एमआरपी, तो वो बहुत तगड़ी होती। बट जो भी है गाइस, अब ये प्राइस में भी मेरे को काफी अच्छा लगा ये फोन। बाकी डिटेल्ड में comparison आएगा, उसके लिए भी वेट करो। बाकी इतना ही था इस वीडियो में, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हुई। अगर अच्छी लगी तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। And thank you so much watching this video guys, bye bye.